जननी जने तो भगजन, जादाता जासूर, नहीं तो जननी बाँच है काहे गवावे नूर। भारत वर्ष का इतिहास ऐसे महान व्यक्तित्व के भार्तियों से भरा हुआ है जिन पर हम सब को गर्व है। सरदार वल्लब भाई पटेल जो आजाद भारत के पहले डेपुटी प्राइम मिनिस्टर थे लोह पुर्ष के नाम से जाने जाते हैं। भारत की आजादी के मशाल में इनकी देशभक्ती की लोह भी मौजूद है। सरदार वल्लब भाई पटेल एक मशूर वकील भी थे। तो बात उस समय की है जब उनके हाथ में एक बहुत मुश्किल सा पेचिदा सा केस था और उनका पूरा ध्यान उसी की तरफ था। एक रोज अदालत में गंभीर बहस हो रही थी। सरदार पटेल की जरा सी लापरवाही किसी को फासी के तखते पर ले जा सकती थी। तब ही किसी ने उन्हें एक कागस का टुकड़ा पकड़ाया। जिसे पढ़कर सरदार एक मिनट के लिए तो उधास हुए फिर उसे जजबे के साथ केस की बहस शुरू की। सरदार पटेल के मजबूत तरकों से उनका मोकिल केस जीत कया। केस जीत कर कोट से बाहर आते वक्त सरदार पटेल के मित्र ने उनसे पूछा कि आखिर उस कागस में क्या लिखा था। तो वल्लब भाई ने अपनी आवाज थुड़ पटेल की अपने फर्ज के प्रती आस्था देखकर उनका मित्र नत्मस तक हो गया दोस्तों अगर हम सब भी इसी निश्टा से अपने अपने काम को करते रहेंगे तो भारत वर्ष सूरज की तरह विश्व में चमक उठेगा जै हिंद